हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो के स्मार्ट ड्राइविंग मोड के बारे में। बेसिकली गाइस, यह फीचर आप लोग को ओप्पो के डिवाइस में प्रोवाइड किया जाता है और अगर आप लोग ड्राइविंग करते हैं तो उस समय यह फीचर आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। और इसके हम आप लोग को फीचर्स बताने वाले, पूरे फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप लोग को इस फीचर से रिलेटेड यहाँ पे हम दे देंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करें और यहाँ पे आप लोग जो है स्मार्ट सर्विस पे चले जाइएगा और इस यहाँ पे आप लोग को ऊपर में स्मार्ट ड्राइविंग मोड का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अगर यहाँ से आप लोग को आने में कोई भी परेशानी है या फिर आप लोग को यह फीचर नहीं मिल रहा तो आप लोग सिंपल यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा स्मार्ट सर्विस। तो यहाँ पे आप लोग को जो है स्मार्ट ड्राइविंग का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। और जैसे आप लोग यहाँ पे इंटर करेंगे, ऊपर में कुछ इन्फॉर्मेशन रहती है जो कि मैं अभी आप लोग को एक्सप्लेन करूँगा। एंड यहाँ पे ऑप्शन रहता है स्मार्ट ड्राइविंग मोड का, यहाँ से आप लोग ऑन कर सकते हैं। ऊपर में आप लोग को नोटिफिकेशन यहाँ पे प्राप्त हो जाती है। सेकेंड ऑप्शन की अगर हम बात करें, do not disturb driving का, इस पर क्लिक करें। और फर्स्ट ऑप्शन है हमारा अलाउ कॉल फ्रॉम एनीवन, तो यहाँ पे हमने एनीवन कर दिए। अगर आप लोग यहाँ पे नन रखना चाहें नन रख सकते हैं, बट ये क्यों ही रखेंगे आप लोग, आ, क्योंकि यह फीचर तो काफ़ी फ़ायदेमंद है, मतलब कि किसी का कॉल अटेंड करने के लिए तो बेटर फीचर है ना, इसलिए कॉन्टैक्ट ओनली आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। या फिर आप लोग यहाँ पे जो है फेवरेट कॉन्टैक्ट्स ओनली, तो यहाँ पे आप लोग जो है उनको सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप लोगों ने अगर फेवरेट में रखा होगा उनको सिंपली यहाँ से आप लोग जो ऐड कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन की बात करेगा तो यहाँ पे आप लोग को जो है इनकमिंग कॉल के लिए ऑटो स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें ऑटो स्पीकर यहाँ पे जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे वर्क करेगा, तो आप लोग इस ऑप्शन को भी ऑन कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है हमारा रिंग फॉर रिपीटेड कॉल्स। उसके बाद है आप लोग को फोर्थ ऑप्शन की बात करेगा तो यहाँ पे ऑप्शन आता है हमारा auto send a message after a call is rejected, तो ये भी फीचर आप लोग ऑन कर सकते हैं। उसके बाद है fifth option block in app voice and voice sorry video calls, यहाँ पे आप लोग को ये फीचर मिल जाता है। और नोटिफिकेशन में अगर आप लोग को ब्लॉक लाना सिस्टम, जैसे कि किसी का भी कॉल आ रहा है तो डायरेक्टली आप लोग नोटिफिकेशन से यहाँ पे ब्लॉक कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। उसके बाद नीचे कोई अदर फीचर है जैसे कि smart driving on when Bluetooth car kit is connected, उसके बाद मैनेज ब्लूटूथ कार किट्स का यहाँ पे ऑप्शन आता है। तो ये बेसिकली ब्लूटूथ के हिसाब से ही वर्क करता है। एंड अगर आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन मार्क जो ऊपर दिखता है ग्रीन कलर में, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है इस सिस्टम का पूरा का पूरा सेटअप यहाँ पे दिया रहता है कि बेसिकली क्या होता है कि अगर आप लोग कार यूज़ कर रहे हैं या फिर बाइक यूज़ कर रहे हैं, अगर वहाँ पे ब्लूटूथ जो है आप लोग यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है और आप लोग को जो है पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाती है। मतलब एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि आप लोग के लिए सेफ ड्राइविंग का यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे प्रदान किया जाता है। और कुछ यहाँ पे इनकमिंग कॉल्स की सेटिंग है, ब्लॉक बैनर नंबर जो कि मैंने अभी आप लोग को बताया, how to turn on and किस टाइप से ऑन ऑफ करते हैं इसको हम मैंने बता दिया हूँ। और अदर्स पे आप लोग अगर देखेंगे तो यहाँ पे कुछ आ, कुछ यहाँ पे दिया रहता है रूल्स की, यहाँ पे जो है कुछ लॉस वगैरह यहाँ पे फॉलो किया जा, जाता है, तो ये भी आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। तो इस टाइप से आप लोग को स्मार्ट ड्राइविंग मोड में कुछ फीचर प्रदान किए जाते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.